इस यह बिर्यानी देख सकते हैं यह बिर्यानी नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में जर्निवी सुभम में तो आज हम लोग आ गए हैं आनंदपर्द के अंद्रपरदस में एक साधी में जहां मैं हम कर रहा हूं सुभरवाइजर सुधू सर के बेन के साधी है तो आईए देखते हैं उनीका व्यू तो चलिए बिना टाइम वेश्ट की वीडियो को सुरू करते हैं देख सकते हैं आप लोग मेरे पीछे कितना सुंदर इस जगह को सजाया गया है जी यहां यहां सुभा में फंसन स्टार्ट हो जाती है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं बहुती सुंदर सजाया गया है दोस्तों तो चलिए इसे थोड़ बेक कामरा से दिखाता हूं आप सजाया हुआ यह इंटर है इंटर बहुत सुंदर यह है सच बता रहा हूं दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सब्सक्राइब साधियों का इंपोर्टन चीज होता है खाना तो खाना किसको पसंद नहीं है तो आज देखते हैं लोग है यहां रहा है इसपेसल क्या है खाना तो चलिए खाना की ओर चलते सबसे पहले और देखते खाना में क्या है हम आशेकि और पाके वॉर्ण की आफके यहीं कि कितने भड़़ यह कि इनको लगए पकड़रने में अ stylा सिंब्सक्राइब इतनले को यह बहुत ही क्यानि इस यादा क्योंचितना बंचिक लोगको इस लगों अठाने में लग रहे हैं ओस अऐस यहां डिल्यानी बर्ट बंभ आपने देख़ा कितना बिर्याणी बनी है यह प्रेसी बिर्यानी बनी तो अभी जैसे ल्कली के आच पकाय जा रहा है जैसा कि आप लोग देशकते हैं वाइस यह बिर्यानी ने बन के रेडिrebा है जैसा कि आप लोग देशकते हैं यहाँ की विर्यानी बहुत इसमें डाले गया है जैसाकि आप ने बिर्यानी बनाई है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यह बना रहे हैं और इनका बिर्यानी बहुत टेस्टी होती है आप लोग अगर अंद्र पदेश आते हैं तो जरूर खाए इनकी बिर्यानी को आप लोग देश सकते हैं काफी हिट हो ररे हैं और यह भाज भूंजया जा रहा है यह भाज इनका पलंट आप मैंने हे यह बिर्यानी ही कॉएंटी यह त्केजी बन रही है यह यह थटी केजी बन रही है जयसा कि आप दे चाहिए सकते है विलब तड़का लगाया जाएगा जिसको बोले जाता दम लगाया जाएगा उसमें उस वाले भट्टी में यहां दो भट्टी लगी होए बहुत ज्याधा हीट हो रखी है यह देख सकते भी आप लोग चीकन पक रही है जब आख लोगे चीकन पक रहे हैं इसे चलाने के लिए बहुत मेहनत लगती है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इसे बहुत बड़ा पल्टा से चलाया जा रहा है और हम चलते थो से बिर्यानी के चावल की तरफ सो गाइस यह इसके अंदर बिर्यानी चावल पक रही है यहां कि लोग तो ज्यादा स्पाइस दिखाते इसे भी आपक सिर्फ मिड़ चाहीं नहीं जा रहा है जाए जाए आप लोग दे सकते पीछे में कैसे बिर्यानी का चावल निकाला जा रहा है कि बहुत जादा ही मुझे हीट लग लग रही है आहाँ पर क यदाक आप लिए सकते हैं निकाल आप साकते है पीछह लोग दे सकते फ्रेंट्स बहुत ही यह बहुत ही है ऐधराबाद के लिए त्यार करें दाल रहें पहलें सकते हैं और सखेंगे यह चावल इसमें जा रही है सच में दोस्तों बहुत मैंनत लगती है इस बिर्यानी को बनाने में एक टोगी से दूसरे टोगे में चावल डालने पड़ती है और भी बहुत गरम रहती है चावल जैसा कि अब लोग देख रहे हैं यहाँ पे काफी हिट हो रही है इसमें केशी रंग जाकुका है फ्राइ ओनियन जा चुका मेरे मुँझे तो पूरा पानि हारे है फ्रेंज क्या यही बिर्यानी बन रहे है सच बता रहे हूं वहाई इसमें गी की बोचार हो रही है फ्रेंज जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि कितने डाला गया जी है वाउ तो फ्रेंट्स बिल्यानी काफि टेस्टी लग रही है अब इसे धग दिया जागा है ताकि इसे दम लगाया जा सके तो आगे देखते हैं दम कैसे लगाया जाती है तो जो लकड़ी होती है उसे बाहर निकाल दिया जाता है इसे किनारे किनारे से ज्यादा हीट किजिए होतने पड़ते दम लगाने के लिए ताकि तावल जले नहीं तो फ्रेंट्स ये फाइनली दम लगा जा रहा है जैसा क्या बलोग देशकते हैं गरम गरम जो लकड़ी होती है उपर में जली हुई लकड़ी उपर रख दी जा रही है और नीचे में से पुरा खाली कर दिया जा रहा है इसी वो बोलते दम लगाना काफी हीट हो रखी है फ्रेंट्स इस जगा पे सच बता रहा हूं बहुत ज़्यादा ही हीट हो रखी है आपने देखा कि दम कैसी लगाया जाती है जी आप फ्रेंट्स ऐसे दम लगाया जाता है बिर्यानी को अब थोड़ा दिर बाद देखेंगे हम लोग की बिर्यानी कैसे दिखती है बिर्यानी काफी सुंदर दिखेगी मुझे तो ऐसा लगता है तो चलिए देखते थोड़ा द और यह भाईया दिखा रहे हैं निकालके कैसे रहा है यह देख सकते हैं यह देख सकते हैं यह दोस्तों तो गाइस कैसा लगा हमारा आज का वीडियो अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब करना ना भीले जनी विश्वम को और लाइक कर दे क्योंकि आपका लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करेगा मेरे अगले वीडियो के लिए तब तक लिए जहिन